आज जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो है एक बहुत ही सुपर टेस्टी और Easy sandwich की रेसिपी, जिसे आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं, चाहे मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट हो या शाम के स्नैक्स हो, कभी भी बना करके खाएं। इसका स्वाद है बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार। आप हर बार इसी तरीके से बना करके इसे खाना पसंद करेंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है एक शिमला मिर्च जिसे बारीक कट कर लिया है, एक बड़ा प्याज हमने यहाँ पर ले लिया है और एक बड़ा टमाटर हमने यहाँ ले लिया है और इन सभी सब्जियों को हमने बारीक चॉप कर लिया है। तो नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पर सारी सब्जियों को मिक्स कर लिया है और अब मैं यहाँ पर ऐड करने जा रही हूँ वन फोर्थ टेबल स्पून काली मिर्च का पाउडर मैंने यहाँ पर ऐड कर लिया है और अब मैं इसे अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने दो ब्राउन ब्रेड ले ली है और जो सब्जियाँ हमने चॉप करके ब्लैक पेपर इसमें मिक्स किया था उसको हम यहाँ पर अच्छे से ब्रेड में स्प्रेड कर देंगे इस तरीके से। पूरा आप अच्छे से फैला लें इसमें। सब्जियाँ डाल लेने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा नमक हम स्वादानुसार ऐड कर लेंगे। हमने नमक यहाँ पर पहले इसलिए ऐड नहीं किया ताकि जो है सब्जियों में से पानी निकलकर हमारे जो सैंडविच हैं वो सौगी ना हो, इसलिए हम नमक इसमें बाद में ऐड कर रहे हैं। और नमक को ऐड कर लेने के बाद मैंने यहाँ पे ली है दो चीज़ स्लाइस और इस तरीके से इन्हें रखकर मैं ऊपर से इन्हें ब्रेड से कवर कर लूँगी। ये मैंने यहाँ पर ब्रेड रख लिया है। तो अभी तक गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ था, इस स्टेज में अब हम गैस का फ्लेम को कर लेंगे ऑन और इस ब्रेड को हम दोनों तरफ से अब बिल्कुल करारा सेक लेंगे और बीच-बीच में हम इन्हें फ्लिप करके एक बार चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये इस साइड से पक चुका है, दूसरी साइड से भी इसी तरीके से हम इसे करारा कर लेंगे। ये देखिए, दोनों हमारे करारे हो चुके हैं एक तरफ से। तो इसी तरीके से हमें दूसरी तरफ से भी इन्हें करारा कर लेना है और ये दूसरी तरफ से भी हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरफ से भी बिल्कुल क्रिस्पी हो चुका है और इस स्टेज में ये है जो बन के हो चुके हैं तैयार। तो अब आप गैस का फ्लेम कर लीजिए ऑफ। और ये यहाँ पर मैं आपको कट करके दिखाती हूँ सैंडविच को। बहुत ही क्रिस्पी बन के ये तैयार हुआ है सैंडविच हमारा। और ये देखिए, चीज़ भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो इस तरीके से आप सैंडविच को ज़रूर बनाएं। तो यहाँ पर हमारे सैंडविचेस को हमने बिल्कुल सर्व कर दिया है। यहाँ मैंने इसे सर्व किया है सॉस के साथ। आप इसे सर्व कीजिए सॉस या चटनी के साथ। बहुत ही ईजी, सिंपल और टेस्टी रेसिपी है, तो ज़रूर बना करके देखिएगा। बनाएं तो मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा। वीडियो और रेसिपी किसी भी रीज़न से अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।